जर्वीर कपूर और रश्मिका मंदाना की फिल्म एनिमल को लेकर इन दिनों काफी बच है ये इस साल की अगली बड़ी फिल्म होगी जो थियर्टर्स पर कहर बरपाने की तयारी में है इस फिल्म को संदीप रेडी वांगा ने डारेक्ट किया है जो पहले ही अरजुन रेडी और कभीर सिंग की बंपर सक्सिस के बाद इंडस्टी के अगले बड़े डारेक्टर बन चुके हैं ये फिल्म इस साल इंडिपेंडेंस डे के मौके पर थियर्टर समें रिलीज होने वाली है अब इसी बीच 90 के दशक के सूपरस्टार सनी देओल की अपकमिंग फिल्म गदर टू को लेकर भी एक दिल्चस्प जानकारी सामने आ रही है जियां, मीडिया डिपूर्स की माने तो साल 2023 के इंडिपेंडेंस डे के दिन बॉक्स ओफिस पर रणबीर कपूर वर्से सनी देओल होने वाला है रिपोर्ट के मताबिक सनी देओल और अमिशा पटेल की फिल्म गदर टू भी इस साल अगस्त महीने में इंडिपेंडेंस डे के मौके पर ही थियाटर पहुचेगी गदर टू भी 11 अगस्त 2023 को ही रिलेज हो रही है ये फिल्म एक भारतियता का सेलिब्रेशन भी है ऐसे में इस फिल्म को रिलीज करने के लिए सिब बहतरीन दिन नहीं हो सकता फिल्म का एडिट वर्क फिलहाल ज़ारी है जल्दी फिल्म की रिलीज का मेकर्स ओफिशली एलान भी कर सकते हैं दरसल फिल्म एनिमल के साथ सिर्फ रणबीर कपूर ही नहीं बलकि बॉबी देवल का भी मुकाबला अपने भाई सनी देवल से होने वाला है। इस फिल्म में बॉबी भी रश्मिका मंदाना और रणबीर कपूर के साथ नजर आएंगे। ऐसे में बॉबी देवल भी होने माला है। दें कि हाल में ही रणबीर कपूर का एनिमल का फस्ट लुक भी रिवील कर दिया किया है जो कि फैंस को काफी पसंद आया है कबीर सिंग के बाद ही एनिमल फिल्म के डारेक्टर संदीप रेडी वांगा की फिल्म को लेकर भी लोगों में गजब का क्रेज है बताया जा रहा है कि एनिमल में रणबीर कपूर एक साइको के रोल में नजर आने वाले हैं इस तरह का किरदार उन्होंने अपने करियर में अब तक नहीं किया ऐसे में झाले हैं झाल